अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो के अंदर हम osmosis और Diffusion को डिटेल से समझेंगे। Osmosis और Diffusion दोनों ही passive transport की टाइप्स हैं, यानी इन ट्रांसपोर्ट्स के अंदर चीज़ों की movement without the need of energy हो रही होती है, यानी एनर्जी की रिक्वायरमेंट नहीं होती। तो अगर किसी चीज़ में एनर्जी की रिक्वायरमेंट नहीं है तो ज़ाहिर है वो उस चीज़ के अंदर जो मूवमेंट हो रही होगी वो हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ हो रही होगी। सो डेफिनेशन क्या है passive transport की? Movement of molecules, ions, particles from higher concentration to lower concentration, यानी एक जगह पर किसी भी चीज़ की कंसंट्रेशन ज़्यादा है, वहाँ से वो चीज़ लोअर कंसंट्रेशन की तरफ मूव कर रही है और इसमें उसे कोई एनर्जी नहीं रिक्वायर। और ये मूवमेंट क्यों हो रही है, हायर से लोअर की तरफ क्यों हो रही है? टू अचीव इक्विलिब्रियम, यानी सारी तरफ वो जो पार्टिकल्स की कंसंट्रेशन है वो इक्वल हो जाए। ठीक है, एग्जाम्पल के लिए अगर हम देखें तो अगर हम वाटर के अंदर कोई इंक का ड्रॉप डालते हैं तो थोड़ी देर के अंदर वो वाटर के अंदर जिस इंक का हम ड्रॉप डालेंगे, जिस कलर के इंक का, तो वो कलर सारे पानी के अंदर एक इक्विलिब्रियम अटेन कर लेगा, सारा पानी जो है वो सेम कलर का हो जाएगा। तो हुआ क्या, शुरू में जब आप डालेंगे तो इंक का कलर उस एरिया के अंदर डार्क होगा, फिर करते करते वो सारे एरिया में फैल जाएगा, इक्विलिब्रियम में चला जाएगा। तो हुआ क्या, जहाँ पर आपने इंक का ड्रॉप डाला था वहाँ पर शुरू में कंसंट्रेशन ज़्यादा थी और वो पार्टिकल्स मूव करते गए पूरे एरिया के अंदर और इक्विलिब्रियम अटेन हो गया। सो इसमें किसी एनर्जी की रिक्वायरमेंट नहीं हुई। इसके अलावा परफ्यूम की एग्जांपल ले लें तो एक रूम के कोने में आप परफ्यूम का स्प्रे करते हैं तो दूसरे कोने तक वो स्प्रे के पार्टिकल जो हैं वो मूव करना शुरू कर देते हैं। सो पूरे रूम के अंदर वो पार्टिकल्स थोड़ी देर में फैल जाते हैं। ये क्यों हुआ कि एक कोने के अंदर जो पार्टिकल्स की कंसंट्रेशन थी वो ज़्यादा थी, फिर दूसरी जगहों पर कम थी, तो लोअर कंसंट्रेशन की तरफ वो पार्टिकल्स मूव करना शुरू कर दिए। ठीक है, तो ये कॉन्सेप्ट है passive transport का, जिसमें एनर्जी रिक्वायर नहीं होती बट चीज़ों की मूवमेंट होती रहती है हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन। और ये क्यों होती है? टू अचीव इक्विलिब्रियम। अच्छा, अगर हम Diffusion की डेफिनेशन करें तो सेम जो passive transport की डेफिनेशन है वो आप Diffusion के लिए लिख दें तो ये बिल्कुल एक्यूरेट है। सो Diffusion में क्या है कि molecules, ions, particles की particles की जो मूवमेंट है हायर concentration से lower concentration without the need of energy is called diffusion. ये सेम एग्जांपल्स आप दे सकते हैं। लेकिन अगर हम बायोलॉजी के अंदर बात करें तो Diffusion की हम ज़्यादातर बात कर रहे होते हैं लिविंग सिस्टम के अंदर। सो लिविंग सिस्टम के अंदर semipermeable membrane, cell membrane होती है, तो ये Diffusion थ्रू membrane भी हो रही होती है, यानी डायरेक्टली ऐसा नहीं है। अब यहाँ पर आप परफ्यूम की एग्जांपल दें तो इसके अंदर कोई मेम्ब्रेन नहीं है, बट Diffusion के अंदर कुछ मेम्ब्रेन्स भी हो सकती हैं, मेम्ब्रेन्स के अक्रॉस भी ये ट्रांसपोर्ट हो रही होती है। हम उसकी तरफ थोड़ी देर में आ रहे हैं। अब हम osmosis की डेफिनेशन करते हैं। Osmosis क्या है? Osmosis है मूवमेंट ऑफ solvent particle. यहाँ पर समझिएगा, यही डिफरेंस है osmosis और Diffusion के अंदर कि osmosis में आप molecules, ions, particles नहीं बोल सकते। Osmosis में आप सिर्फ बोलेंगे solvent particles, और solvent particles भी आप केमिस्ट्री के अंदर बोलते हैं। अगर हम बायोलॉजी की बात करेंगे तो हम osmosis में हमेशा वाटर की बात करेंगे। किसकी बात करेंगे? वाटर की बात करेंगे, क्योंकि लिविंग सिस्टम के अंदर जब भी हम वाटर की ट्रांसपोर्ट की बात करते हैं तो वहाँ पर osmosis ही यूज़ होता है। सो osmosis में तकरीबन ऑल द टाइम वाटर की ट्रांसपोर्ट की बात कर रहे हैं, ठीक है। सो वाटर की ट्रांसपोर्ट भी कैसे हो रही होगी? वैसे ही हो रही होगी जैसे Diffusion की हो रही है, लेकिन इसमें होगा कि semipermeable membrane मस्ट हो जाएगी। Diffusion के अंदर मेम्ब्रेन ना भी हो तो चलेगा, लेकिन osmosis के अंदर semipermeable membrane का होना ज़रूरी है। यानी osmosis के रास्ते में एक मेम्ब्रेन होनी लाजमी है, एक लेयर होनी लाजमी है, और इसमें हमेशा वाटर की ट्रांसपोर्ट होगी। सो वाटर अगर मूव कर रहा है हायर concentration से लोअर concentration की तरफ, तो क्या होना चाहिए? दरमियान में एक मेम्ब्रेन होनी चाहिए। तो ये osmosis होगा। अगर मेम्ब्रेन नहीं है तो osmosis का प्रोसेस नहीं है, ठीक है। ओके, semipermeable membrane तक हमने समझ लिया। लेकिन यहाँ पर देखिएगा, क्योंकि हम वाटर की ट्रांसपोर्ट की बात कर रहे हैं तो वाटर की ट्रांसपोर्ट हमेशा होगी dilute solution से concentrated solution की तरफ। dilute solution क्या होता है? ऐसा सॉल्यूशन जिसके अंदर वाटर की क्वांटिटी ज़्यादा हो, सोल्यूट की क्वांटिटी कम हो। concentrated solution क्या होता है? ऐसा सॉल्यूशन जिसके अंदर वाटर की क्वांटिटी कम हो, सोल्यूट की क्वांटिटी ज़्यादा हो। तो वाटर हमेशा कहाँ से कहाँ मूव करेगा? dilute solution, ज़ाहिर बात है जहाँ पर वाटर ज़्यादा होगा वहाँ से मूव करेगा कंसंट्रेशन सॉल्यूशन के अंदर जहाँ पर वाटर कम होगा। तो ये कॉन्सेप्ट आपको समझना बहुत ज़रूरी है। तो इसी को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, from higher water potential to lower water potential. Dilute solution के अंदर वाटर पोटेंशियल क्या है? हाई है, और concentrated solution के अंदर वाटर पोटेंशियल क्या है? कम है। तो हो क्या रहा है कि वाटर हाई वाटर पोटेंशियल से लो वाटर पोटेंशियल की तरफ मूव करेगा। यानी यहाँ पर वाटर ज़्यादा था तो इसने क्या किया, यहाँ पर वाटर कम था तो यहाँ पर मूव करना शुरू कर दिया, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट समझना बहुत ज़रूरी है क्योंकि Diffusion के अंदर सोल्यूट्स भी मूव कर सकते हैं, लेकिन osmosis के अंदर हमेशा वाटर ही मूव करेगा। और वाटर कहाँ से कहाँ मूव करेगा? जहाँ पर वाटर की क्वांटिटी ज़्यादा होगी, डाइल्यूट फॉर्म में होगा, और उस जगह मूव करेगा जहाँ पर वाटर की क्वांटिटी कम होगी और वहाँ पर सॉल्यूशन जो है वो कंसनट्रेटेड फॉर्म में होगा। एग्जाम्पल के लिए समझते हैं कि रेड ब्लड सेल्स को अगर आप डाइल्यूट पानी के अंदर आप रख दें तो होगा क्या कि रेड ब्लड सेल्स के अंदर सोल्यूट की कंसंट्रेशन ज़्यादा है और वाटर की कंसंट्रेशन या वाटर की क्वांटिटी कम है, ठीक है।
तो होता क्या है, जब आप रेड ब्लड सेल्स को वाटर के अंदर डाल देते हैं तो बाहर जो वाटर है वो डाइल्यूट फॉर्म में बहुत ज़्यादा मिकदार में है, तो वो रश इन करता है रेड ब्लड सेल के अंदर और रेड ब्लड सेल्स फूल जाते हैं। तो ये क्या हुआ, semipermeable membrane के क्रॉस ट्रांसपोर्ट हुई है, तो इसे हम osmosis बोलेंगे, ठीक है। फिर इसके अलावा अगर हम एग्जांपल देखें तो प्लांट रूट हेयर्स में वाटर कैसे मूव करता है, इस ऐसे ही मूव करता है कि ज़मीन के अंदर जो वाटर है वो थोड़ा सा डाइल्यूट कंसंट्रेशन के अंदर होता है और ज़्यादा क्वांटिटी में हो रहा है। सो प्लांट के अंदर जब वाटर की कमी हो जाती है तो कंसनट्रेटेड वाटर सॉल्यूशन बन जाता है, तो वो dilute solution से वाटर जो है वो रूट हेयर्स में जाता है और रूट हेयर्स में जाने के लिए semipermeable membrane से होकर गुजरना पड़ता है। तो प्लांट की बॉडी के अंदर इस तरीके से वाटर मूव करता है और फिर यूटिलाइज होता है या ट्रांसपिरेशन में और एनर्जी प्रोडक्शन और डिफरेंट प्रोसेसेस में। तो ये डिफरेंस है Diffusion और osmosis में। सो, थोड़ा सा और डिटेल में समझ लेते हैं जब हम बात करेंगे सिमिलैरिटीज़ और डिफरेंसेस की। सो सिमिलैरिटीज़ क्या हैं Diffusion और osmosis में? दोनों ही प्रोसेसेस हैं या दोनों ही टाइप्स हैं passive transport के। सेकंड जो सिमिलैरिटी आ जाती है कि दोनों प्रोसेसेस हायर concentration से लोअर concentration की तरफ हो रहे हैं, ठीक है। फिर थर्ड सिमिलैरिटी आ जाती है कि दोनों इक्विलिब्रियम अचीव करने के लिए मूव कर रहे होते हैं, दोनों प्रोसेसेस हो रहे होते हैं टू सीक इक्विलिब्रियम। डिफरेंसेस की अगर हम बात करें तो डिफरेंस पहला क्या है कि osmosis के अंदर हमेशा semipermeable membrane होगी, जबकि Diffusion के अंदर ज़रूरी नहीं है, हो सकती भी है और ज़रूरी नहीं भी है। विदाउट semipermeable membrane भी अगर चीज़ों की ट्रांसपोर्ट हो रही है तो वो Diffusion कहलाएगी। Osmosis के अंदर हमेशा वाटर मूव करेगा, Diffusion के अंदर बाकी particles भी मूव कर रहे होंगे, ठीक है। तो osmosis के लिए हमेशा वाटर की हम बात करेंगे या केमिस्ट्री में सॉल्वेंट की बात करेंगे, और सॉल्वेंट आप समझते होंगे क्या होता है। सो, यहाँ पर ये एक semipermeable membrane है, यहाँ पर Diffusion को भी समझते हैं और osmosis को भी समझते हैं। हमारी बॉडी के अंदर एनर्जी प्रोडक्शन के लिए ग्लूकोज और ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है सेल्स को, ठीक है। सो ये बाहर से ऑक्सीजन और ग्लूकोज क्या कर रही है, सेल्स के अंदर जा रही है। ग्लूकोज कुछ Diffusion के ज़रिए भी जा रही होती है, कुछ एक्टिव ट्रांसपोर्ट के ज़रिए भी जा रही होती है। ऑक्सीजन हमेशा तकरीबन Diffusion के ज़रिए जाएगी, यानी यहाँ पर अगर ऑक्सीजन की concentration ज़्यादा हो जाएगी तो यहाँ पर लॉट ऑफ ऑक्सीजन molecule हैं, तो ये क्या करेंगे, इस मेम्ब्रेन के अक्रॉस नीचे आना शुरू कर देंगे। तो यहाँ पर ऑक्सीजन मूव की सेल के अंदर, तो इस प्रोसेस को क्या बोलेंगे, Diffusion, और इसमें कोई एनर्जी रिक्वायर नहीं है। इसके अलावा ग्लूकोज जब बाहर ज़्यादा हो जाएगी, सेल के अंदर ग्लूकोज की कमी हो जाएगी, तो ग्लूकोज के molecules क्या करेंगे, सेल के अंदर मूव करेंगे through the process of diffusion. इसके अलावा सेल के अंदर जब एनर्जी की प्रोडक्शन होगी, कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा मिकदार में हो जाएगी, तो कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ से बाहर निकलने की कोशिश करेगी, क्योंकि बाहर कार्बन डाइऑक्साइड की concentration कम है, तो इस प्रोसेस को भी Diffusion बोलेंगे, यहाँ से बाहर जा रही होगी। इसके मुकाबले में अगर इसी सेल मेम्ब्रेन की जो बाउंड्री है इसके अक्रॉस वाटर की ट्रांसपोर्ट होगी तो उसे हम osmosis बोलेंगे, जो हम समझ चुके हैं। अगर यहाँ पर वाटर ज़्यादा है, सेल के अंदर कम है, और जब सेल के अंदर वाटर कम होगा तो सोल्यूशन कौन सा हो जाएगा, कॉन्सेंट्रेटेड हो जाएगा। सो यहाँ से वाटर मूव करने की कोशिश करेगा सेल के इनसाइड, ठीक है, यहाँ पर आएगा। तो इस प्रोसेस को osmosis बोलेंगे। और लास्ट जो पॉइंट है कि osmosis में हमेशा सॉल्वेंट पार्टिकल मूव करेगा across the membrane, solute move नहीं करेंगे। यानी ऐसा नहीं होगा कि यहाँ पर वाटर की क्वांटिटी ज़्यादा हो चुकी है, यहाँ पर वाटर की क्वांटिटी कम है, तो यहाँ से सोल्यूट मूव करना शुरू कर दें इधर वाटर और यानी इक्विलिब्रियम अचीव करने के लिए, ऐसा नहीं होगा। हमेशा वाटर ही मूव करेगा क्योंकि सोल्यूट यहाँ इस बैरियर को पार नहीं कर सकते, लेकिन वाटर जो है इस बैरियर, इस मेम्ब्रेन के अक्रॉस मूव कर सकता है। सो इसलिए हमेशा वाटर ही मूव करेगा। सो होपफुली आपको ये कॉन्सेप्ट लेक्चर समझ में आया होगा। नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम कोई और कॉन्सेप्ट लेकर आते हैं, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।